इस बजट का बड़ा धिडोरा पीटा जा रहा है, इसे महान बताया जा रहा है, जिस देश में टमाटर 100 रुपे किलो बिक रहा हो, उस देश की बित्मंत्री के पास बजट में महंगाई पर बोलने के लिए सिर्फ 10 शब्द है, मैंने तो ये भी सुना है कि बित्मंत्री जी जो चीज खुद नहीं खाती हैं, उसके दाम से उनका कोई लेना देना नहीं होता। संसत की कैंटीन से बाहर निकल करके एक चाय का कब खरीदिये तब समझ में आएगा कि महंगाई कम हो रही है या बढ़ रही है। ये चूनर धानी धानी भूल जाते, ये पुर्वा की रवानी भूल जाते, जो आकर चार दिन गाओं में रहते तो सारी लंतरानी भूल जाते। इलेक्टोरल बॉंड खरीदने वालों के नाम चुपाने वाली सरकार इन दिनों आम के ठेला लगाने वालों के नाम जानना चाहती है मुझे तो होटलों ढाबों या आम के ठेलों पर नेम प्लेट लगवाने वालों से पूछना है कि कभी खून की बोतल पर देखा है किसी का नाम लिखा हुआ के इन उजड़ते हुए मकानों और बेघर होते हुए घरों को देख करके आपको नीन कैसे आती है आप सो कैसे पाते हैं ये बज़ट जूट का पुलिंदा है ये बज़ट बैसाखी पर टिकीवी सरकार का कुर्सी बचाओ बज़ट है इस बज़ट में किसानों के साथ, नोजवानों के साथ, महिलाओं के साथ, देश के मिडिल क्लास के साथ अन्याय किया गया है दरन्यवाद सभापती महोदे आपने मुझे आम बज़ट पर बोलने का मौका दिया थोड़ा सा इसकी जांत करो यह आपसी मामला है, यह खतम होने वारा नहीं है मेर से इसकी जड़ें बहुत गहरी गई हुई है मैं रोज देखता हूं यह जड़ें गहरी होती ही जाती है इम्रान परताब गड़ी धन्यवाद सभापती मोहदे, 83 मिनिट, 71 बार थपथपाई गई मेज 14,417 शब्दों का बज़ट भाशन और उस बज़ट में अपने लिए राहत तलाशती, मिडल क्लास की हैरत जड़ा आखें सभापती मोहदे मेरे हाथों में जो दस्तावेज है दरसल ये देश के किसानों, गरीबों, मजदूरों की उम्मीदों का इसमारक है ऐसा लग रहा है जैसे बित्त मंत्री मोहदेया ने बज़ट नहीं तयार किया है बलकि प्रधान मंत्री जी की मन की बात का संकलन तयार किया है तूटा हुआ लशकर का भरम देख रहे हैं तूटा हुआ लशकर का भरम देख रहे हैं और जिल्ले इलाही के करम देख रहे हैं ताकत का नशा अकल पे हावी है तुम्हारी तुम देख न पाओगे जो हम देख रहे हैं बित्मंत्री महोदिया ने इस बजट में महंगाई पर सिर्फ दस शब्द बोला है जिस देश में टमाटर सो रुपए किलो बिक रहा हो सभापती महोदे मेरा टाइम पॉस करें और अब बार बार इंटरैप्ट करने को या तो मना करें आद बोले एक रिपय बोले सबापती महोदय, विट मंतरी महोदया ने इस बजट में महंगाई पर सिर्फ 10 शब्द बोले हैं, जिस देश में टमाटर 100 उपे किलो बिक रहा हो, उस देश की विट मंतरी के पास बजट में महंगाई पर बोलने के लिए सिर्फ 10 शब्द है, डीजल, पेट्रोल, आटा, चा ही नहीं सावन चल रहा है तो प्याज और लेसुन का दाम पूछना तो शायद पाप होगा मैंने तो ये भी सुना है कि वित्तमंत्री जी जो चीज खुद नहीं खाती है उसके दाम से उनका कोई लेना देना नहीं होता लेकिन इस बार लेकिन इस बार बजट पेश करने के लि उन्हें दही, दूध और चीनी का रेट तो इन दुनों पता ही होगा क्या उसे सस्ता करवाएंगी या नहीं सस्ता करवाएंगी अगर पता है तो कृपिया सस्ता करवाईए क्योंकि इसी चीनी ने अमेठी में एक मंत्री महोदिया का राजनेतिक कैरियर कड़वा कर दिया लन्तरानी भूल जाते जो आकर चार दिन गाउं मे रहते तो सारी लंतरानी भूल जाते सभापती महोदे इलेक्टोरल बॉंड खरीदने के नाम छुपाने वाली सरकार इन दिनों आम के ठेला लगाने वालों के नाम जानना चाहती है मुझे तो होटलों, ढाबों या आम के ठेलों पर नेम प्लेट लगवाने वालों से पूछना है कि कभी खून की बोतल पर देखा है किसी का नाम लिखा हुआ मुझे पूछना है कि क्या कोरोना के दौरान अपनी उखड़ती वी सांसों के लिए आक्सीजन तलाशने वाले किसी इनसान ने आक्सीजन लाने वाले किसी इनसान से पूछा था मुझे पूछना है कि लावारिश लासों के लिए कुरोना में कांगा जैने वाले चिताओं के लिए लकडियां सजाने वाले किसी इंसान से पूछा गया था उसका नाम उसका मजभ लेकिन इन दिनों पूछा जा रहा है सभापती महोदे अफसोस देश के प्रधान मंत्री जी ने कभी न तूटने वाली चुप्पी ओढ़ ली है सभापती महोदे जनता ने 63 सीटें कम क्या कर दी ये सरकार तो अमरित काल का नाम लेना ही भूल गई ये भूल गई है अमरित काल को ये भूल गई है मनरेगा को ये भूल गई है मौला नाजाद नेशनल फेलोशिप को ये भूल गई है मनीपूर को ये भूल गई है महरास्टा को मुझे गर्व है कि मैं राज्यसभा में महरास्टा का प्रत्निधित तो करता हूँ महरास्टा जो देश की आर्थिक राजधानी है जो टोटल कॉर्पोरेट टेक्स का 40% इंकम टेक्स का 32% और जीस टी का 20% इस देश को देता है उस महरास्टा के लिए इस बजट में एक शब्द नहीं है सभापती महोदे आखिर महरास्टा से किस बाद का बदला लेने पर उतर आए अब तो शायद उन्हें याद भी नहो यवत माल का वो दाभरी गाउं जहां 20 मार्च 2014 को वो किसानों के साथ चाय पर चर्चा करने गए थे और उनकी किस्मत बदलने के सपने दिखाए थे उसी यवत माल में पिछले 6 महीने में 132 किसानों ने आत्महत्या की है सभापती महोदे महरास्टा में हर महीने 209 किसान आत्महत्या कर रहे है राज्य सरकार द्वारा सौपा गया आकड़ा बताता है कि एक जनवरी से 31 माई के बीच 1046 किसानों ने आत्महत्या की है लेकिन अफसोस इस बजट में महरास्टा के किसानों के लिए कुछ भी नहीं है किसानों से चिड़ी हुई सरकार ने बजट में किसानों के MSP की लीगल गारंटी नहीं दी लेकिन याद रखिएगा जो किसान का नहीं वो हिंदुस्तान का नहीं सभापती महोदे मुझे बित्मंत्री जीसे पूछना है कि वो जो कुछ साल पहले सोई स्मार्ट सिटी बनाने का ढोल पीटा गया था सुना है उस ढोल में पानी भर गया है इसलिए आपने उसका नाम बदल करके सिटीज आप ग्रोथ हफ्स रख दिया है अच्छा है नाम बदलने का खेल खेलते रही है आपकी कई सरकारें तो इसी वज़ा से चल रही है इस सरकार को पढ़े लिखे लोगों से दिक्कत है सभापती महोदे इसलिए इस सरकार ने UGC का बजट 6-6% कम कर दिया है वारी सरकार सभापती महोदे मैं बित्त मंत्री जी के संग्यान में लाना चाहता हूँ कि किशन गंज में AMU सेंटर के पास 224 एकड़ जमीन है UPS सरकार ने सोनिया गांधी जी किया गुआई में 136 करोण रूपए AMU किशन गंज सेंटर के लिए शक्षन किये थे लेकिन आपकी सरकार ने पिछले 10 साल में उस 136 करोण में से सिर्फ 10 करोण रूपए रिलीज किया है डेड़ करोण की आबादी वाला सीमान चल बहतर सिच्छा के लिए उस संटर की बाट जो रहा है मेरा आप से सवाल है कि इस संटर का बाकी पैसा आप कब रिलीज करेंगे मुझे उम्मीद है बित्तमंत्री महोदिया जबाब जरूर देंगी सीमान चल उसी बिहार में आता है जिसकी बैसाखी के सहरे आपकी सरकार चल रही है वहां के लोगों को एम्स की जरूरत है महाननदा और कोसी से होने वाली बाढ़ की तबाही को रोकने के लिए बांद बनाईए सीमान चल के साथ सोतेला विवहार बंद करिये एकोनॉमिक कॉरिडोर बनाने से किसी राज्य का विकास नहीं होगा बिकास होगा स्वास्त और सिक्चा के बुनियादी मुद्दों के लिए बजट देने पर सभापती महोदे एक तरफ तो इस बजट में पी-म आवास योजना के तहट तीन करोन अत्रिक्त मकान देने की घोशड़ा है और दूसरी तरफ लखनव के अकपर नगर में बारा सो असी वो मकान है जिने रीवर फ्रंट बनाने के नाम पे बुल्डोजर से जमी दोस कर दिया गया सभापती महोदे लोग चीखते रहे बच्चे भी लगते रहे वसुधयो कुटुम्बकम का नारा लगाने वाली सरकार इंसानों के घरोंदे उजार कर जश्ण मना रही है सभापती महोदे मेरा बहुत भावता के साथ देश के प्रधान मंत्री से सवाल है के इन उजड़ते हुए मकानों और बेघर होते हुए घरों को देख करके आपको नीन कैसे आती है आप सो कैसे पाते है मेरा सवाल है इस देश के प्रधान मंत्री से या तो लोगों के घरोंदे उजड़ना बंद करिए या फिन करोणों मकान बनाने की जूटी घोशनाय करना बंद करिए यह बज़ट जूट का पुलिंदा है यह बज़ट आपके पिछले साल के बज़ट का कट कोपी पेस्ट है यह बज़ट हमारे चुनावी घोशना पत्र की नकल करने की एक बेइमान कोशिश है लेकिन कहावत है ना कि नकल के लिए अकल चाहिए मेरे हाथ में एक तरफ न्याए पत्र है जो हमारा है और दूसरी तरफ अन्याए पत्र है जो आपका है इस सरकार को आलोचना सुनने की आदत नहीं है सबापती महोद है जब आप इनसे सवाल पूछिए तो यह कहता है कि आप पताईए 70 साल में आपने क्या किया है मैं तो इस सदल में कहना चाहता हूँ सबापती महोदे कि हमसे 70 साल का हिसाब मांगने वालों जो सरकार अपना चलाया हुआ 2000 का नोट 7 साल नहीं चला सकी वो हमसे 70 साल का हिसाब मांगती है सभापती महोदय मैं अंत में आप से ये कहना चाहता हूँ ये बजट बैसाखी पर टिकीवी सरकार का कुरसी बचाओ बजट है इस बजट में रज्जों के साथ, किसानों के साथ, नोज़मानों के साथ, महिलाओं के साथ देश के मिडिल क्लास के साथ अन्याय किया गया है और इस अन्याय का खामियाजा आपको महरास्टा, हर्याना और जहारखंड के चुनाओं में भुगतना पड़ेगा सभापती महोदे इस सरकार ने नोट बंदी लगा कर देश की आम जनता की पूजी चीन लिए कपर सिंग टेक्स लगा करके छोटो ब्यापारियों के कारोबार चीन लिए पेपर लीक करवा करके युवाओं की आँखों से नौकरी के सपने चीन लिए अगनी वीर लाकर देश के जवानों की उमीदें चीन लिए बुल्डोजर लगा कर लोगों के आशियाने चीन लिए महंगाई लाकर देश की जनता की थाली से निवाले चीन लिए और नारा लगाया कि हम तो सेवक हैं अठारा अठारा घंटे काम करते हैं इन ही लोगों के लिए किसी ने शेर कहा है कि जो सच और जूट में दूरी है वो दूरी समझते हैं सियासी हाकिमों की हम भी मजबूरी समझते हैं वो अपना हक समझते हैं निवाला चीन लेने को डकैती को बहुत से लोग मजदूरी समझते हैं हमें पता है कि कैसी मजदूरी की जा रही है सभापती महोदे मैं यहां खड़ा हो करके अंत में आपसे कहना चाहता हूँ कि इस बजट में तमाम राज्जों के साथ अन्याय किया गया है इस बजट में युवाओं के साथ अन्याय किया गया है महिलाओं के साथ अन्याय किया गया है और खास तोर से महरास्ट्रा के लिए कुछ नहीं रखा गया है महरास्ट्रा बार से जूच रहा है पानी परचने से वहां 15 सो से ज़्यादा लोग मारे गए है उस शहर को उस राज्ज को 4000 करोन के पैकेज की जरूरत है ताकि जो फसले बरबाद हुई हैं लोगों को राहत दी जा सकी लेकिन अफसोस इस बजट में महरास्ट्रा के लिए ऐसा कुछ भी नहीं है मैं आखिर में ये कहना चाहता हूँ कि पिछले साथ दिन से इस बजट का बड़ा धिडोरा पीटा जा रहा है इसे महान बताया जा रहा है लेकिन कौन महान बता रहा है सत्ता पक्ष के लोग उन्हें तो बताना ही है क्योंकि मैं अवद छेत्र से आता हूँ प्रताब गड़ से नीरज भाई भी अवद और पूर्वांचल से आते हैं वहाँ एक कहावत है कि बिटिया की तारीफ किसने की बिटिया की महतारी ने यानि कि बेटी की प्रशंसा किसने की मा ने तो इस बजट की तारीफ सत्ता पक्ष करे तो करेगा ही लेकिन विपक्ष के एक भी सांसत से आप पूछिए कि क्या उसके राज्य को कुछ मिला है तो वो ये कहेगा कि नहीं कुछ भी नहीं मिला है बहुत बहुत धन्यवाद सभापती महोदै धन्यवाद बजट पर अपनी राय रखने के लिए धन्यवाद